सद्गुरू आपने जिक्र किया है कि आप एक समय में 14 अलग अलग चीजे एक साथ कर सकते हैं तो हम सब ये जानने के लिए बहुत उच्सुक हैं कि हम अपने शरीर और दिमाग दोनों के मामले में ऐसी शमता कैसे पा सकते हैं हो जिसने भी का मैंने तो कभी ऐसा नहीं का खैर कि आपके पास लिवर है हाँ है काम करता है हाँ क्या आप जानते हैं कि इस समय वो कितने स्थरों पर काम कर रहा है आपका लिवर जो कर रहा है वो उससे कहीं अधिक जटल है जो आपका दिमाग कर रहा है क्या आप जानते हैं बिना दिमाग वाला लिवर अगर इतनी सारी चीज़ें कर सकता है तो दिमाग वाला प्रणीत कितनी चीज़ें कर सकता है नहीं, मैं बात कर रहा था, काम के बारे में नहीं हाँ, काम भी संभव है आपको ये समझना होगा एक गोल ग्रहपर, जो इस समय घूम रहा है हलो, क्या आप एक गोल ग्रहपर है? घूम रहा है? ज्यादा तर लोग ये नहीं समझते जब तक कि वो किसी चीज के नशे में धूत नहीं होते या फिर उन्हें कोई बिमारी न हो जाए फिर अचानक आप पाते हैं, कि धर्ती गोल है क्या आपको पता है, एक इनसान के लिए कितना जटिल काम है एक खास लैटिट्यूट पर एक गोल धर्ती पर चलना जो कि घूम रही है और उसकी चुम्बकी शक्ती हर समय आप पर असर डाल रही है ये एक बहुती जटिल प्रक्रिया है आप किसी बच्चे से पूछिए जो मान लीजे, एक साल का है वो जानता है कि ये काम कितना जटिल है आपने देखा है मगर जैसे ही आप चलना सीख लेते हैं आपको लगता है कि ये कुछ भी नहीं है आप चल-चल कर परिशान है आप कार चलाना चाहते हैं मोटर साइकल चलाना चाहते हैं मगर चलना बहुत जटिल प्रक्रिया है 14 नहीं अगर आप इन चीज़ों को जागरूकता के साथ कर सकें, तो आप हजारों चीज़े करेंगे, आप ऐसे भी कर रहे हैं, लेकिन अगर आप इसे जागरूकता के साथ चला सकें, तो आप एक साथ हजारों चीज़े कर सकें, तो मैं बस दिमाग के अलग अलग चैनलों की बात कर जिसे वास्ताव में आपको चलाना नहीं पड़ता, आपको बस शुरू करके छोड़ देना है, वो अपने आप चलता रहेगा. पडोस की लड़की के बारे में सोचने के लिए, क्या आपको हर बार शुरुआत करनी पड़ती है? नहीं, एक बार आपने उसे देखा और वो खुद बखुद चलता रहता है, क्योंकि आप उसकी और आकर्शित हैं. अगर आप एक ही समय दस अलग-अलग चीजों की और आकर्शित हैं, तो दिमाग दस अलग-अलग चैनल बना कर उन्हें चालू रखने के काबिल है. गनित की एक जटल समस्या, कोई समवेदना, संगी, तराग, ये, वो, सौ चीजें एक ही समय पर, क्योंकि इनसानी दिमाग इतना ही जटल है, इस जटलता का इस्तिमाल आप खुद को पागल बनाने के लिए कर सकते हैं, बेलगाम विचारों और भावनाओं से, या अगर पाइदा उठाएं, तो ये ऐसी चीजें कर सकता है, जिसकी किसी ने कलपना भी नहीं की होगी, ये चीजें कर सकता है, एक चमतकारी तरीके से, आप असाधारन चीजें कर सकते हैं, अगर जरूरी ट्रेनिंग दी जाए, अगर वहाँ कोई चल रहा है, आप सिर्फ उनके चल किया गया है या नहीं, आपकी उर्जा पर काम किया गया है या नहीं, ये भी साफ दिखता है, शायद ज्यातर लोग इसे देख न पाएं, लेकिन अगर आप ध्यान दें, तो आप देख सकते हैं, फिलहाल, ज्यादतर इंसानों के साथ समस्या ये है, कि हमने आपको एक क्या आपने यूजर्ज मैन्यूल पढ़ा है, हलो, नहीं, आप कब पढ़ेंगे, आखरी दिन, जब मैं ये मूर्खता पून चीज देखता हूँ, लोग मरते समय कीता पढ़ते हैं, मैं कहता हूँ, आप आखरी दिन यूजर्ज मैन्यूल पढ़ रहे हैं, क्या फाइदा, अगर आप कोई फोन खरीते हैं, तो आपको पहले तीन दिन में यूजर्ज मैन्यूल पढ़ना चाहिए, या तीन साल बाद, जब आप उस फोन से छुटकारा पाना चाहते हो, आपको उसे पहले तीन दिन के अंदर पढ़ लेना चाहिए, तो मैं आपको कोई ग्रंथ के लिए नई कह रहा हूं. ये एक जीविद ग्रंथ है. क्या आपको सक्षम नहीं होना चाहिए इस ग्रंथ को पढ़ने में, ये समझने में कि इसकी प्रकृती क्या है, इसकी पुर्णक्षमता क्या है और उसे खोजने में, क्योंकि ये जीवन इसके या उसके बारे में नहीं है ये जीवन इसके बारे में है इसका कोई विकल्प नहीं है बस इतना है कि आप इस जीवन को किसी और चीज का दास बना सकते हैं और सोच सकते हैं कि ये उसके बारे में मगर असल में ये इसी के बारे में क्या आप इससे सहमत हैं? अभी आपको लगता है कि आपका जीवन शिक्षा के बारे में है नहीं, आपका जीवन इसके बारे में है आप इससे शिक्षित करना चाहते हैं आप चाहते हैं कि ये अच्छा जीवन जीए आप चाते हैं कि ये प्यार का अनुभव करे आप चाते हैं कि ये खुशी का अनुभव करे आप चाते हैं कि ये सारी चीजे करे बाकी सबी चीजें सिर्फ सहायक हैं ये असली चीज है, है न? तो अगर ये असली चीज है तो क्या इस पर थोड़ा ध्यान देना चाहिए? थोड़ा ध्यान देने का अर्थ ये नहीं है कि आप शीशे के आगे खड़े होकर लगतार अपनी त्वचा पर ध्यान देते रहें क्या आपको हर उस आयाम पर ध्यान नहीं देना चाहिए जिससे ये इंसान बना है? कौन सी चीज इस जीवन को चलाती है और कैसे अगर आप समझ लें कि कौन सी चीज इसे चलाती है तो आप इसे जबरदस तरफतार पर दोड़ा सकते हैं अगर आप इसे जबरदस तरफतार पर दोड़ा सकें तो 14 चीज़ें क्यों आप और भी ज्यादा कर सकते हैं